दोस्तो अगर आप इंडिया मार्ट एकाउंट कुछ रिजन की वज़ह से डी एक्टिवेट करना चाहते हो तो उसके लिए आपको क्या प्रोसेस करना पड़ेगा वो मैं आज की इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ दोस्तो ये वीडियो पूरा वाच करना तो आपको प्रोसेस अच्छे से समझ में आ जाएगा तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले आपको आपके मोबाइल फोन में इंडिया मार्ट एप्लिकेशन ओपन कर लेना है ओपन करने के बाद उपर कॉर्णर पे जहां पे मैं एरो दिखा रहा हूँ वहाँ पे क्लिक कर देना है और नीचे स्ट्रोल डाउन कर देना है अब यहाँ पे आपको सेटिंग्स के उपर क्लिक कर देना है बाद में अब यहाँ पे उपर corner पे जहाँ पे मैं arrow दिखा रहा हूँ वहाँ पे click कर देना है यहाँ पे आपको disable account के उपर click कर देना है और अब यहाँ पे disable के उपर click कर देना है बाद में अब यहाँ पे yes के उपर click कर देना है दोस्तो अब यहां पे आपको India Mart account deactivate करने के लिए आपका जो भी reason है वो यहां पे आपको select कर लेना है और अगर आपका reason यहां पे available नहीं है तो आपको others के उपर click करके आपका reason यहां पे type करके submit and deactivate के उपर आपको click कर देना है तो आप देख पाओगे successfully disabled, your account will be disabled in 24 hours और आपको दोस्तो एक tax message भी मिल जाएगा तो दोस्तो इस तरह से आप India Mart account deactivate कर सकते हो उम्मीद करता हूँ दोस्तो आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी Thanks for watching my video